हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। ऐसे सभी कैंडिडेट जो कि CTET की परीक्षा में अपेयर होने वाले हैं और CTET की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन सभी के लिए आज की वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ CTET में पूछे जाने वाले गणित के वो प्रश्न लेके आई हूँ जो कि लास्ट ईयर आपके सीबीटी मोड में यहाँ पे पूछे गए थे, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा जो हुई थी उसके अंदर गणित किस लेवल की पूछी गई थी। अगर आप लोगों से इस तरीके के क्वेश्चन बन पा रहे हैं तो इनको और ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ताकि जब आप ऑनलाइन मोड पे ये परीक्षा देने जाएं तब आप किसी भी क्वेश्चन में बाय मिस्टेक भी कोई मिस्टेक ना करें। अब चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और इन प्रश्नों को ज़रा एक एक करके हल करते हैं। और अगर आपको किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में डाउट आए तो उसको आप अलग से नोट कर लीजिएगा। अगर आपसे ये क्वेश्चन हो रहे हैं यानी कि आपका एक अच्छा खासा लेवल है, अब आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। अब देखिए, जैसे कि मैंने कहा कि जितने भी न्यूमेरिकल आज की इस वीडियो में मैं कवर करूंगी, ये सभी हमारे जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि लास्ट ईयर से ही शुरू हुआ है, यानी कि जो CTET की आपकी ऑनलाइन परीक्षा है जो कि पूरा एक महीने तक चलती है, जिसमें अलग-अलग सेट में अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए वहीं से ये क्वेश्चन पिक किए गए हैं। अब देखिए जो पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए लिया गया है, इसके अंदर बोल रखा है कि some person are standing in a line of a train ticket counter, यानी कि ट्रेन टिकट के एक काउंटर है जिसमें कुछ व्यक्ति यहाँ पे खड़े हैं, जिसमें से अमीना जो है यहाँ पे फोर्टीन्थ नंबर पे आ रही है दोनों तरफ से गिनने में, यानी कि अगर आगे से भी गिनो तो भी वो चौदहवें नंबर पे है और पीछे से भी गिनो तो भी वो फोर्टीन नंबर पे आ रही है। तो हमें यहाँ पे बताना है कि इस पूरी लाइन में कितने व्यक्ति यहाँ पे खड़े हैं। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे इस प्रश्न को देखूं, इस प्रश्न में छोटी सी मिस्टेक होने के चांस है, इसलिए इस तरीके का एक क्वेश्चन आपके हर सेट में देखने को मिलता है। अगर मैं ये बोलूं कि ये लड़की कौन है, ये लड़की आपकी अमीना है, और मान लीजिए कि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका टिकट काउंटर है, ठीक है जी, यह आपका टिकट काउंटर है। बोला यह गया है कि अमीना को अगर देखा जाए तो अमीना बीचों बीच है और अमीना यहाँ पे कौन से नंबर पे है, फोर्टीन्थ नंबर पे है, यहाँ से गिनने में भी और यहाँ से गिनने में भी, ठीक है जी। अगर हम इधर से गिने तो भी ये फोर्टीन्थ नंबर पे आ रही है और पीछे से गिने तो भी चौदहवें नंबर पे आ रही है। तो हम क्या करेंगे, चौदह प्लस चौदह कितना होता है, आप कहेंगे अट्ठाईस। पर यहाँ पे हम लोगों को एक डाउट है कि क्या अट्ठाईस आंसर आएगा, तब आप कहेंगे कि अट्ठाईस आंसर नहीं आएगा। पूछो क्यों, क्योंकि अमीना को हम दोनों साइड से गिन रहे हैं, हम आगे से भी गिन रहे हैं तो अमीना को काउंट कर रहे हैं, पीछे से भी गिन रहे हैं तो अमीना को काउंट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं समझाने की क्या कोशिश कर रही हूँ, अगर आपने काउंटिंग यहाँ से शुरू की, यहाँ से शुरू की तो आपके फोर्टीन्थ नंबर पे कौन आएगी, अमीना। अब अगर हम आगे गिने तो आगे यहाँ पे ये बोल रखा है कि अगले अगर पीछे से गिनने पे भी ये कौन से नंबर पे आ रही है, फोर्टीन नंबर पे आ रही है, तो इसकी काउंटिंग यहाँ पे दो बार हो रही है, जबकि आपको एक बार एक जने की काउंटिंग करनी है। इस हिसाब से जो अट्ठाईस आया, अट्ठाईस में से आप एक माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सत्ताईस। ये एक माइनस क्यों किया गया है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया गया है ये लड़की क्या है आपका फोर्टीन्थ नंबर पे दोनों साइड से। अगर हम दोनों साइड के व्यक्तियों को जोड़ दें तो अमीना जो है वो दो बार गिनी जा रही है और हमें दो बार नहीं गिनना, एक बार गिनना है, इसीलिए हमने जो टोटल था उसमें से एक माइनस किया और सत्ताईस जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आया। तो कई बार क्या होता है कि हम यहाँ पे फोर्टीन प्लस फोर्टीन को जोड़ के सीधा अट्ठाईस टिक कर देते हैं, जो कि गलत है। हमें अट्ठाईस में से एक माइनस करना है क्योंकि अमीना को यहाँ पे दो बार यहाँ पे गिना जा रहा है। अब चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये सीबीटी मोड में पूछा गया था। अगले जो आने वाले क्वेश्चन मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी वो भी सीबीटी मोड में पूछे गए हैं। इसके अलावा अगर आप लोगों को CTET परीक्षा के कंप्लीट हैंड रिटन नोट्स चाहिए, साथ ही साथ यही सीबीटी लेवल के सारे क्वेश्चन सॉल्व, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी जो कि पेड फॉर्म में है। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ, जिसके अंदर हम लोगों से त्रिभुज का यानी कि ट्रायंगल का एक क्वेश्चन पूछा गया है और इसके सारे टाइप भी यहाँ पे हम कवर करते रहेंगे ताकि इन क्वेश्चंस के आगे पीछे का सारा एरिया आपका कवर हो सके। तो देखिए यहाँ पे हमें त्रिभुज से यानी कि ट्रायंगल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, जिसके अंदर हमें स्केलन ट्रायंगल के बारे में पूछा गया है, जो आपके विषमबाहु त्रिभुज होते हैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए आपके जो ट्रायंगल होते हैं, आपके जो त्रिभुज होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं, पहले आप इनको समझिए, आप इन्हें खुद ही इस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तीन तरीके के हमारे जो ट्रायंगल हैं वो पाए जाते हैं। एक होते हैं आपके स्केलन ट्रायंगल जो आपके होते हैं विषमबाहु त्रिभुज। इसके अलावा आपके दूसरा होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल, जिसकी आपकी दो साइड समान होती है, दो साइड आपके बराबर होती हैं। इसके अलावा तीसरा आपका यहाँ पे होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसके जिसे हम समबाहु त्रिभुज बोलते हैं, जिसकी तीनों साइडें आपस में बराबर होती है। एक और आपका होता है यहाँ पे, इसको मैं यहाँ मेंशन कर देती हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल आपका माना जाता है, जिसमें एक कोण कितना होता है, नब्बे डिग्री का होता है। और ये जो स्केलन ट्रायंगल यानी कि जो विषमबाहु त्रिभुज आपका पूछा गया है, इसमें आपकी तीनों की तीनों आपकी जो साइड्स होते हैं वे आपस में बराबर नहीं होते। देखिए मैंने क्या बोला, जो आपके ट्रायंगल होते हैं इनके यहाँ पे चार अलग-अलग मैंने प्रकार बताए, जिसमें सबसे पहले स्केलन ट्रायंगल, जिनकी कोई भी आपका जो आपकी साइड्स है वो बराबर नहीं होती। इसके अलावा आइसोसेलेस ट्रायंगल, जिसके आपकी दो साइड आपस में बराबर होती है। इक्विलेटरल ट्रायंगल, जिसकी तीनों साइड आपस में बराबर होती है, इसलिए इक्वल शब्द इसमें है, यानी कि समबाहु त्रिभुज इसे हम बोलते हैं।
इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला है राइट एंगल ट्रायंगल जिसका एक कोण 90 डिग्री का होता है। तो देखिए आपको यहाँ पे स्केलन ट्रायंगल का यानी कि विषम बाहु त्रिभुज पूछा गया है। इसका आंसर क्या होगा, तीन असमान भुजाएं यानी कि थ्री अनइक्वल साइड जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो देखिए अगर आपको मैथ्स के बेसिक कॉन्सेप्ट आपके स्ट्रॉन्ग है तो भी आप मैथ्स में स्पेशली पेपर वन का जो एरिया है वो अच्छा खासा आप अच्छे से कवर कर सकते हैं। अब चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब चलते हैं, मैं आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे लेके आई हूँ जो कि अप्रॉक्सीमेशन से संबंधित है। इसका एक क्वेश्चन आपके सेट में देखने को मिलता है। तो देखिए यहाँ पे हमें एक नंबर दे रखा है, इसका जो एग्जैक्ट जो सबसे अच्छा अप्रॉक्सीमेशन होगा हमें इन चार ऑप्शन में से ये बताना है। तो देखिए इस तरीके के प्रश्नों को हम किस तरीके से हल करते हैं ये जरा मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे इस चीज़ को क्लियर करती हूँ। अगर आपका ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ गया तो आप इसे कैसे अप्रोच लगाओगे। तो देखिए इसके जगह ज़रूरी नहीं है कि यही क्वेश्चन आया, इसकी तरह आपका कैसा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो हम एक नंबर को लेके इस चीज़ को समझेंगे। देखिए अगर मैं आपसे पूछूं जीरो टू पॉइंट नाइन जो है, ये जो पहली संख्या है टू पॉइंट नाइन, ये किस किस के बीच में आएगी, तो आप कहेंगे कि ये आएगी आपकी दो और तीन के बीच में, ठीक है जी। और दो और तीन के बीचों बीच जो संख्या होती है वो होती है आपकी टू पॉइंट फाइव। ये मैं आपसे गलत नहीं बोल रही, ये आपका है टू और ये आपका है थ्री, और टू और थ्री के बीचों बीच वाली संख्या क्या है, वो है आपका टू पॉइंट फाइव होती है। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछ रखा है, टू पॉइंट नाइन, टू पॉइंट नाइन जो है वो टू पॉइंट फाइव से बड़ा है या छोटा है, तो आप कहेंगे कहीं यहाँ कहीं आएगा। तो देखिए ये किसके पास है, दो के पास है या तीन के पास है, तो आप कहेंगे तीन के पास है। तो देखिए होता क्या है कि कोई भी आपको संख्या दी जाती है तो आपको ये देखना है वो किस किस के बीच में है। जैसे कि आपको ये देखना है कि ये जो seven point nine four nine दे रखा है ये किस किस के बीच में आएगा, आप कहेंगे सात और आठ के बीच में आएगा। सात और आठ के बीच ही बीचों बीच क्या आता है, सेवन पॉइंट फाइव आता है, और सेवन पॉइंट फाइव से ये नंबर छोटा है बड़ा है, तो आप कहेंगे जस्ट यहाँ पे आएगा सेवन पॉइंट फोर नाइन। तो देखिए ये किसके पास हो जाएगा, ये सात के पास हो जाएगा, ना कि आठ के। तो इस हिसाब से आपको यहाँ पे इसका अप्रोक्सीमेशन बताना है। तो देखिए ये किस किस के बीच में आता है, दो और तीन के, और ये तीन के ज़्यादा करीब है तो इसकी जगह हम लिखेंगे थ्री। इसके अलावा ये जो फोर, ये जो आपका सेवन पॉइंट फोर नाइन है सात और आठ के बीच में आता है, पर ये सात के करीब है इसलिए लिखेंगे सात। और ऐसे ही ये जो इलेवन पॉइंट फाइव वन है, ये देखिए पॉइंट फाइव के पास है, पर ये आपका थोड़ा सा आगे की तरफ शिफ्ट है वन लिखने की वजह से, तो ये ग्यारह और बारह के बीच में आएगा और बारह के पास इसका झुकाव है तो नीचे आएगा आपका बारह। तो देखिए ऐसा ऑप्शन आपको देखना है जिसमें three into seven divided by twelve हो, जो कि आपका सी ऑप्शन है। तो इस तरीके से आपका अप्रॉक्सीमेशन बेस्ड क्वेश्चन भी यहाँ पे पूछा जाता है। अब चलिए कुछ और क्वेश्चन और आप चेक कर लीजिएगा, ये सारे क्वेश्चन आपके सीबीटी मोड में पूछे गए थे। अब चलिए एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए यहाँ पे लेके आई हूँ, वो भी जरा हम डिस्कस करें।
अब देखिए ये जो हमारा सीबीटी मोड में पेपर हुआ था उसमें अलग-अलग सेट के क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिले थे, अलग-अलग सेट में अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन, जिसमें हमारे जो भिन्न होते हैं यानी कि फ्रैक्शन होते हैं, इसके प्रकारों से संबंधित भी क्वेश्चन आया था। तो देखिए आपको ये दोनों टाइप यहाँ पे फ्रैक्शन के समझने बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, जो कि मेन आपके हैं, एक है प्रॉपर और एक है इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। और अगर आप इन दोनों को यहाँ पे समझ जाएं तो आप इस तरीके के प्रश्नों को आप आसानी से कर सकते हैं। यानी कि जो उचित और अनुचित भिन्न होता है, ये प्रॉपर फ्रैक्शन को हम यहाँ पे उचित भिन्न बोलते हैं और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को हम अनुचित भिन्न बोलते हैं। अब देखिए दोनों में क्या फ़र्क है, इसको जरा देखते हैं। जो आपके प्रॉपर फ्रैक्शन होते हैं उसका जो न्यूमरेटर होता है वो डिनोमिनेटर से छोटा होता है, यानी कि जैसे कि आपका तीन बटे पाँच, न्यूमरेटर हो गई ऊपर वाली संख्या, डिनोमिनेटर हो गया नीचे वाली संख्या। जैसे कि दो बटे सात, इसमें देखिए ऊपर लिखी हुई संख्या को हम न्यूमरेटर बोलते हैं, नीचे लिखी हुई संख्या को डिनोमिनेटर बोलते हैं। और जो इम्प्रॉपर यानी कि अनुचित भिन्न होता है, इसमें क्या होता है, इसमें जो डिनोमिनेटर होता है वो आपको यहाँ पे क्या होगा, वो छोटा होगा, न्यूमरेटर यहाँ पे बड़ा होगा, यानी कि ऊपर लिखी हुई संख्या यहाँ पे बड़ी होती है। जैसे कि सात बटे तीन, इसी को आप उल्टा कर दीजिए पाँच बटे तीन, तो ऊपर लिखी हुई संख्या जो है बड़ी होगी। इस हिसाब से देखिए, इस हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर होगा, जिसमें न्यूमरेटर आपका बड़ा है, सात आपका पाँच से बड़ा है, चार आपका तीन से बड़ा है, बाकी कोई भी ऑप्शन आपको ऐसे नहीं मिलेंगे जिसमें इस टाइप का फ्रैक्शन आपको मिले। तो देखिए यहाँ पे इनके पेपर में इम्प्रॉपर फ्रैक्शन का पूछ लिया है, आपके सेट में ऐसा हो सकता है कि प्रॉपर फ्रैक्शन आपको छांटना पूछ लिया जाए कि इनमें से कौन सा बताइए कि प्रॉपर फ्रैक्शन है। अगर मैं आपसे कहूँ कि मिक्स फ्रैक्शन जो मिश्रित भिन्न होता है वो क्या होता है, तो उसमें क्या होता है, उसमें पूरा एक आपका मान रखा जाता है और इस तरीके से आपका इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। मिश्रित भिन्न को पहचानना तो बहुत ज़्यादा आसान है, प्रॉपर और इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में गलती होने के चांसेस होते हैं, इतना याद रख लीजिए। प्रॉपर फ्रैक्शन में डिनोमिनेटर जो नीचे लिखी हुई संख्या होती है वो बड़ी होती है, जबकि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में ऊपर लिखी हुई संख्या बड़ी होगी, जैसे कि आप यहाँ पे इस एग्जाम्पल में देख सकते हैं। अब चलिए कुछ और क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करें। जब हम यहाँ पे CTET की परीक्षा में पेपर वन की यहाँ पे बात करें तो देखिए यहाँ पे जब आपके गणित के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं उसके अंदर हम लोगों से प्लेस वैल्यू यानी कि स्थानीय मान का एक क्वेश्चन भी यहाँ पे तैयार हो जाता है, जो कि नंबर सिस्टम यानी कि संख्या पद्धति का एक पार्ट है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि प्लेस वैल्यू क्या है, इसको निकालते कैसे हैं। यहाँ पे हमें एक संख्या दे दी, इस संख्या को मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे लिख रही हूँ। आप लोगों को अगर ये टॉपिक क्लियर है तो आप लोग भी मेरे साथ ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। इसमें ये पूछ रखा है कि इस संख्या के अंदर जितने भी छह हैं उनका क्या करना है, उनका हमें गुणनफल निकालना है, यानी कि उनका हमें मल्टीपल या फिर प्रोडक्ट आप कह सकते हैं वो निकालना है। तो देखिए एक छः आपका है यहाँ पे और एक छः आपका है यहाँ पे। मैंने इन दोनों छः को यहाँ पे लिख दिया। ये जो पहला वाला छः है इसका प्लेस वैल्यू क्या होगा, पहले ये देखते हैं। पहले वाले छः का प्लेस वैल्यू निकालने के लिए हमने छः को छः रहने दिया। इसके बाद जितने भी डिजिट होंगे, यानी कि इस सिक्स के बाद कितने डिजिट हैं, एक डिजिट, तो आप एक ज़ीरो यहाँ पे लगा दीजिए। यानी कि ये वाला जो सिक्स है इसका प्लेस वैल्यू कितना आ गया, यहाँ पे सिक्सटी आ गया। अगर प्लेस फेस वैल्यू पूछा होता, यानी कि अंकित मान पूछा होता, तो आपका सिक्स ही आंसर होता, उसमें कुछ और जीरो वगैरह नहीं लगाते। तो देखिए प्लेस वैल्यू हमें इस छः का निकालना है, तो इस छः के बाद कितने डिजिट हैं, एक दो तीन, तो हम तीन जीरो यहाँ पे लगा देंगे। तो दोनों का मेरा जो प्लेस वैल्यू है वो आ गया। एक का कितना है, एक का आया छः हज़ार और एक का कितना है आपका साठ। दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स सिक्स कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। तीन जीरो यहाँ से आए, एक जीरो यहाँ से आया, तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो होगा आपका तीसरा ऑप्शन। आप यहाँ पे इस क्वेश्चन को देख सकते हैं। अगर सेम इसी क्वेश्चन में मुझे यहाँ पे बोला होता कि फेस वैल्यू निकालिए, फेस वैल्यू का प्रोडक्ट निकालिए, तो मैं कैसे करती, जरा देखते हैं। जैसे कि मैंने ये नंबर लिख लिया eight seven eight six three six और फोर। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए नंबर लिख दिया। और अगर मुझे इस क्वेश्चन में बोला होता कि फेस वैल्यू निकालो, तो देखिए फेस वैल्यू निकलता कैसा है, जिस भी संख्या का आपका फेस वैल्यू निकालना होता है वही उसका आंसर होता है। मतलब छः है तो छः, चार है तो चार, पाँच है तो पाँच। तो देखिए यहाँ पे छः का छः आएगा, इसके अलावा इस वाले छः का कितना आएगा, इस वाले छः का भी आपका छः आएगा। तो सिक्स सिक्स का कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स, जो कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से अगर आपका प्लेस वैल्यू आएगा तो आप ऐसे करेंगे और फेस वैल्यू आएगा तो आप इस तरीके से इसे हल करेंगे। अब चलिए कुछ और प्रश्नों को यहाँ पे कवर करें। चलिए एक और प्रश्न मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ डिस्कस करती हूँ, जो कि हम लोगों से कॉन्जिक्यूटिव नंबर से संबंधित यहाँ पे पूछा गया था, यानी कि क्रमागत संख्याओं से संबंधित हमें सीबीटी लेवल पे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है। और ये जो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स हैं इनसे रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन आपको इजीली किसी भी सेट में यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हमें ये बोल रखा है कि पांच अलग-अलग कॉन्जिक्यूटिव नंबर हैं, जिनमें से जो दूसरा कॉन्जिक्यूटिव नंबर है वो कितना है, 49 है। तो देखिए अगर दूसरा कॉन्जिक्यूटिव नंबर 49 है तो पहला कॉन्जिक्यूटिव नंबर कितना होगा, 48। अगला नंबर कौन सा होगा, अगला होगा 50, इससे अगला कितना होगा आप कहेंगे 51, इससे अगला कितना होगा 52। यानी कि ये हो गई आपके पांच कॉन्जिक्यूटिव नंबर। मैंने कैसे पता किया, इन्होंने कहा कि जो दूसरा यहाँ पे पांच क्रमागत संख्याओं में दूसरी संख्या आपकी 49 है, तो पहली कितनी होगी, पहली होगी आपकी 48 और इसके बाद मैंने लिखते चले गई। इसके बाद यहाँ पे बोल रखा है what is the product of, यहाँ पे आपको गुणनखंड बताना है किसका, इवन नंबर का, इनमें से आपकी कौन सी सम संख्या है। तो सम संख्या एक तो हो गई आपकी 48, इसके अलावा हो गई आपकी 50, इसके अलावा हो गई 52। तो देखिए इन तीनों को आपको मल्टीप्लाई करना है और आपको देखना है और आपको बताना है कि क्या करेक्ट आंसर है। तो देखिए आपको क्या करना है, 48 को, 50 को और 52 को मल्टीप्लाई करना है।
तो देखिए सबसे पहले तो जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपका ज़ीरो है तो ज़ीरो तो आपका आएगा ही आएगा। आपको बताना है कि इन तीनों को मल्टीप्लाई करके आपका कौन सा ऑप्शन जो है ये करेक्ट बैठेगा। और देखिए कैलकुलेशन थोड़ा सा तो आपको स्पीड अप करनी पड़ेगी जब आप ऑनलाइन परीक्षा में इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर रहे होंगे। तो देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है और ऑप्शन कुछ इस तरीके से हैं कि काफ़ी क्लोज ऑप्शन आपको दे रखे हैं। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले 48 को 52 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो आंसर आएगा उसे आप 50 से मल्टीप्लाई कर देना, आपका फाइनल जो आंसर है ये पता चल जाएगा। तो चलिए अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ और ये क्वेश्चन जो है आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे बताना है कि 48 को 50 और 52 को मल्टीप्लाई करके क्या इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आया। और हमने ये किस हिसाब से चुने, क्योंकि दूसरी कॉन्जिक्यूटिव नंबर था 49, तो पहला होगा 48, फिर होगा 50, फिर होगा 51, 52। क्योंकि इसमें इवन नंबर सम संख्याओं का गुणनखंड निकालना है इसलिए 48 को, 50 को और 52 को मैं यहाँ पे चूज कर रही हूँ। अगर ऑड नंबर पूछा होता तो आप क्या करते, 49 और 51 को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते, जोड़ने को बोला होता तो आप जोड़ देते। तो इस तरीके से क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया जाता है, बाकी वही चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब चलिए एक और क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करते हैं जो कि हमें यहाँ पे त्रिभुज से संबंधित ही पूछा गया था सीबीटी लेवल में। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि जो ट्रायंगल की जो साइड्स हैं इनका आपको अनुपात दे रखा है, इनका आपको रेशियो दे रखा है। तो देखिए जो रेशियो है, जो अनुपात है, इसको अगर मैं x मान लूँ तो आपकी जो ट्रायंगल होंगी इसकी साइड कितनी कितनी हो जाएगी। तो देखिए फाइव है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, फाइव एक्स, इसको क्या लिख सकते हैं सिक्स एक्स और इसको क्या लिख सकते हैं सेवन एक्स। अब आपको इतनी जानकारी दी गई है और इस प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि आपको क्या निकालना है, जो सबसे छोटा कोण है उसका माप आपको बताना है, यानी कि जो सबसे छोटा ट्रायंगल है उसका मेजरमेंट आपको बताना है कि वो कितने एंगल का होगा। तो देखिए यहाँ पे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसके लिए आपको छोटा सा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि जो त्रिभुज होता है, जो ट्रायंगल होती है, इनके तीनों साइड्स का सम कितना होता है, इनके तीनों साइड्स का सम होता है 180। तो देखिए इनको आप जोड़ेंगे तो वो 180 के बराबर आएगा। अब देखिए इनको अगर आप ऐड करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, आप देखिए ये ये हो गया सिक्स और फाइव हो गया इलेवन, इलेवन और सेवन हो गया आपका eighteen. Eighteen x equal to one eighty आ जाएगा। तो x का मान कितना आ जाएगा 180। ये यहाँ आपका मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके आपका हो जाएगा डिवाइड, इनको डिवाइड करेंगे तो यहाँ आएगा 10। तो x आ गया आपका कितना 10। तो इस क्वेश्चन में आपको निकालना क्या है, इस क्वेश्चन में निकालना है जो सबसे छोटा एंगल है, सबसे छोटा कोण इनमें से कौन सा हो सकता है, पाँच छः सात में से आप कहेंगे पाँच हो सकता है। और पाँच को मैंने क्या लिखा है फाइव एक्स। तो देखिए फाइव एक्स लिखा है तो फाइव को अगर मैं टेन से मल्टीप्लाई करूंगी तो मेरा कितना आंसर आ जाएगा फिफ्टी।
जो कि आपको कौन से ऑप्शन में मिल रहा है, जो कि आपको सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे मिल रहा है। तो इस तरीके से ट्रायंगल के आपके साइड से संबंधित भी क्वेश्चन आ सकते हैं। ट्रायंगल की जितनी प्रॉपर्टीज हैं उनको आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है। आपको भिन्न के टॉपिक को अच्छे से यानी कि फ्रैक्शन के टॉपिक को तैयार करना है। आपको नंबर सिस्टम को अच्छे से तैयार करना है, जो कि आपका पेपर वन में भी पूछा जाता है, पेपर टू में भी पूछा जाता है। इसके अलावा आपका मेजरमेंट, अभी मैंने आप लोगों के साथ second marathon, third marathon class discuss की थी, जिसके अंदर जो मेजरमेंट का ट्रिक है वो भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। मेजरमेंट के क्वेश्चन डिस्कस करने हैं। कुछ आपके कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होंगे, जैसे अमीना वाला क्वेश्चन था जो कि वो ट्रेन के टिकट की लाइन में खड़ी है, तो इस तरीके से जो आपके डे टू डे लाइफ से कनेक्ट है वो चीज़ें भी आपसे पूछी जा सकती हैं। तो देखिए इस तरीके के प्रश्न आपके इस लेवल के क्वेश्चन आपको पेपर वन में डिस्कस करने हैं। अभी आने वाली वीडियोज़ में मैं और भी ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए सीबीटी लेवल के लेके आऊँगी, ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की यहाँ पे प्रैक्टिस हो सके। आज की इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में। इसके अलावा अगर आपको सीरीज़ वाइज यहाँ पे चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है तो आप यहाँ पे जो प्लेलिस्ट है उसको विजिट कर सकते हैं। सीडीपी के अलग प्लेलिस्ट है, मैथ्स के अलग है, ईवीएस के अलग है, मैराथन क्लास की मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। आप उन सभी वीडियोस से अपनी तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज हैं कि आप कम समय में कैसे तैयारी करें, तो इसको लेके भी मैंने दो से तीन दिन पहले ही आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाई है कि आप पच्चीस दिन में किस तरीके से तैयारी करें, क्या-क्या नए टॉपिक को करें ताकि आप लोगों की तैयारी और अच्छे से बूस्ट हो सके। आप वीडियो सेक्शन में वो वीडियो भी देख सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। आप चाहें तो मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको CTET परीक्षा के पेड नोट्स चाहिए तो आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.